हेलो फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है आपका super fast study and experiment पर। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं कुछ top selected interview question and answers for mechanical engineer, mechanical fitter and mechanical foreman. तो फ्रेंड्स, ये मेरे पहले के वीडियोस हैं जो कि छोटे-छोटे पार्ट में थे। तो आप लोगों का रिक्वेस्ट आया कि सर लंबा पार्ट आप बनाइए, तो मैंने क्या किया है, सिंपली वो जो छोटे-छोटे पार्ट्स हैं उन्हें मैंने ऐड कर दिया है। तीन पार्ट में जो वीडियो थी उसे मैंने एक पार्ट में समराइज़ कर दिया है। तो फ्रेंड्स, अगर आप देख भी लिए हैं तो भी ये आपके रिवीजन के लिए हेल्पफुल होगी। और दोस्तों, ऐसे ही और भी अगर बहुत सारे वीडियोस आप देखना चाहते हैं तो आप मेरे चैनल के प्लेलिस्ट में जा कर के mechanical fitter and engineer interview question and answers में जा कर के ऐसे बहुत सारे वीडियोस जो हैं वो देख सकते हैं। अराउंड हंड्रेड से भी ज़्यादा वीडियोस वहाँ पर अपलोडेड हैं। अलग-अलग टॉपिक से रिलेटेड वीडियोस वहाँ पर अपलोडेड हैं, जैसे कि बेयरिंग से रिलेटेड, पंप से रिलेटेड, गियर बॉक्स से रिलेटेड, वेल्डिंग से रिलेटेड और भी अलग-अलग जो टॉपिक्स हैं उन सभी पर वीडियोस आपको मिल जाएंगी। तो फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं, बने रहिएगा वीडियो में अंत तक। What are the two main types of bearings? तो यहाँ पर आप कंफ्यूज हो सकते हैं क्योंकि ये क्वेश्चन थोड़ा सा कंफ्यूजिंग है। अगर आपका कॉन्सेप्ट क्लियर है तो आप बिल्कुल सही जवाब देंगे, लेकिन अगर आपका कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं है तो आप यहाँ पर कंफ्यूज हो जाएंगे। तो जो दो मेन टाइप्स ऑफ बेयरिंग्स होते हैं वो होते हैं, पहला एंटी फ्रिक्शन बेयरिंग और दूसरा होता है फ्रिक्शन बेयरिंग्स। नेक्स्ट क्वेश्चन भी इसी से रिलेटेड है ताकि आपको ये टॉपिक और भी ज़्यादा क्लियर हो जाए। क्वेश्चन है, what is the difference between friction bearing and anti friction bearings? यानी कि फ्रिक्शन बियरिंग्स और एंटी फ्रिक्शन बियरिंग्स में क्या डिफरेंस होता है ये आपको बताना है। तो फ्रेंड्स, जो फ्रिक्शन बियरिंग्स होते हैं उसमें क्या होता है, किसी भी तरह का रोलिंग एलिमेंट्स नहीं होता। यानी कि उसमें रोलिंग एलिमेंट किसे कहा जाता है, बॉल्स को, रोलर्स को, टेपर रोलर, है ना, ये, ये सभी क्या है, रोलिंग एलिमेंट्स हैं। तो इसकी वजह से क्या होता है, फ्रिक्शन कम होता है। लेकिन जो आपका एंटी फ्रिक्शन बेयरिंग होता है उसमें रोलिंग एलिमेंट नहीं होता, बुश टाइप का अरेंजमेंट रहता है जिसमें, उसे कहा जाता है फ्रिक्शन बेयरिंग्स। और वहीं अगर हम बात करते हैं एंटी फ्रिक्शन बियरिंग्स की, तो एंटी फ्रिक्शन बियरिंग्स ऐसे बियरिंग्स होते हैं जिसमें रोलिंग एलिमेंट्स का इस्तेमाल किया जाता है, जैसे कि ball bearings, roller bearings, taper roller bearings, spherical roller bearings, ये सारे एंटी फ्रिक्शन बियरिंग्स हैं। जबकि अगर हम फ्रिक्शन बियरिंग की बात करते हैं तो general bearings, bush bearings, hydrodynamic bearings, ये सारे जो हैं वो फ्रिक्शन बियरिंग्स के अंतर्गत आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, what is the purpose of hole in a groove in a outer ring of bearings? यानी कि जो बेयरिंग के आउटर रिंग्स में जो होल्स होते हैं है ना, उसके बीच में एक ग्रूव होता है जिसमें होल होते हैं छोटे-छोटे, उसका क्या फंक्शन होता है आपको ये बताना है। तो देखिए उसका फंक्शन होता है ताकि ल्यूब्रिकेंट जो है वो उस होल के थ्रू अंदर जा सके, रोलिंग एलिमेंट्स तक प्रॉपर ल्यूब्रिकेशन इंश्योर कर पाए, यही उस होल्स का फंक्शंस होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका व्हाट इज थ्रस्ट बेयरिंग, यानी कि आपको ये बताना है कि थ्रस्ट बेयरिंग क्या होता है। थ्रस्ट बेयरिंग एक टाइप का बेयरिंग होता है जो कि रोटेशन में तो हेल्प करता ही है, साथ में वो थ्रस्ट को भी रेजिस्ट करता है एट द सेम टाइम। जो मेन फंक्शन होता है थ्रस्ट बेयरिंग का वो ये होता है कि वो एक्सियल फोर्स जहां पर लगते हैं, है ना, तो उस एक्सियल फोर्स को रेजिस्ट करने के लिए थ्रस्ट बेयरिंग्स का इस्तेमाल कर, किया जाता है। यानी कि जहां पर एक्सियल लोड हो ज़्यादा वहां पर थ्रस्ट बेयरिंग्स का इस्तेमाल किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, in belt drives which equipment और tool is used to measure the belt tension. यानी कि आपके जो बेल्ट ड्राइव्स होते हैं, वी बेल्ट ड्राइव हो चाहे फ्लैट बेल्ट ड्राइव हो, जहां पर पावर ट्रांसमिशन हो रहा है बेल्ट के थ्रू, वहां पर बेल्ट के टेंशन को मेजर किया जाता है। किस इक्विपमेंट से, किस टूल से मेजर किया जाता है, आपको उसका नाम बताना है। तो उसका आंसर है belt tension gauge. Belt tension gauge का इस्तेमाल किया जाता है बेल्ट के टेंशन को मेज़र करने के लिए, और ये एक मैकेनिकल डिवाइस है। आजकल डिजिटल बेल्ट टेंशन गेज भी आने लग गए हैं जिनसे कि बेल्ट के टेंशन को मेज़र किया जाता है। बेल्ट टेंशन गेज कैसे यूज़ करके बेल्ट का टेंशन को मेज़र किया जाता है, अगर आप जानना चाहते हैं तो ऊपर आई बटन पर क्लिक करके उस वीडियो को देख लें। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, इस क्वेश्चन को मैकेनिकल फिटर्स से ज़्यादा पूछा जाता है। What is the bent angle of spanner at end, यानी कि जो स्पैनर होता है उसके एंड में जो बेंट एंगल होता है वो कितना होता है ये आपको बताना है। तो इसका आंसर है 15 डिग्री। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, what is the melting point of steel, यानी कि जो स्टील इंडस्ट्रीज में जो जॉब कर रहे हैं उनसे ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है, है ना, बहुत ही बेसिक क्वेश्चन है। स्टील जो होता है वो मिक्सचर होता है आयरन और कार्बन का, है ना। तो इसका जो मेल्टिंग पॉइंट होता है वो 2500 से लेकर 2800 डिग्री फ़ारेनहाइट तक होता है। अगर हम डिग्री सेंटीग्रेड की बात करते हैं तो 1371 डिग्री सेंटीग्रेड से लेकर 1540 डिग्री सेंटीग्रेड तक होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, which type of gears are used for high speed transmission और हाई स्पीड एप्लीकेशन, यानी कि कौन से टाइप के गियर्स का इस्तेमाल किया जाता है हाई स्पीड ट्रांसमिशन के लिए और हाई स्पीड ऑपरेशन के लिए। तो फ्रेंड्स, हेलिकल गियर्स का इस्तेमाल किया जाता है हाई स्पीड ट्रांसमिशंस के लिए, हाई स्पीड ऑपरेशंस के लिए। जितने भी आपके ऑटोमोबाइल्स के गियर बॉक्सेस होते हैं उसमें भी आपको हेलिकल गियर्स ही मिलेंगे। इसके अलावा इंडस्ट्रीज़ में भी मोस्टली जो गियर बॉक्सेस होते हैं उनमें भी आपको हेलिकल गियर्स ही मिलेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, what do you mean by impact idlers and where it is used. यानी कि आपको ये बताना है कि इम्पैक्ट आइडलर क्या होता है और इसका इस्तेमाल कहाँ पर किया जाता है। तो देखिए, आइडलर्स का इस्तेमाल किया जाता है कन्वेयर बेल्ट्स में। अब अगर हम बात करते हैं इम्पैक्ट आइडलर, तो इम्पैक्ट आइडलर ऐसे जगह पर यूज़ किया जाता है जहां पर वो कन्वेयर बेल्ट को इम्पैक्ट को एब्जॉर्ब करता है कन्वेयर बेल्ट के। जैसे कि आपका किसी कन्वेयर बेल्ट पे एक रिसीविंग एंड है जहां पर मटेरियल गिर रहा है, है ना, कन्वेयर बेल्ट में, तो जस्ट उसी पोजीशन में कन्वेयर बेल्ट में नॉर्मल कैरिंग आइडलर्स की जगह पे इम्पैक्ट कैरिंग आइडलर्स को लगाया जाता है। इम्पैक्ट कैरिंग आइडलर्स में क्या होता है, आइडलर के मेटल शेल के ऊपर में रबर की, सॉफ्ट रबर की लाइनिंग होती है, जिसके वजह से क्या होता है, जब मटेरियल जो है स्ट्राइक करता है आपके कन्वेयर बेल्ट पे गिरता है तो उसका जो इम्पैक्ट होता है वो ज़्यादा नहीं पड़ता है। मान लीजिए उसकी जगह कन्वेयर बेल्ट में के नीचे में आपका प्लेन आइडलर्स हो, नॉर्मल कैरिंग आइडलर्स हो, तो क्या होगा, मटेरियल आपका गिरेगा तो क्या होगा, नीचे आपका हार्ड मेटल सरफेस है और ऊपर से भी हार्ड मटेरियल जो है वो गिर रहा है, स्ट्राइक कर रहा है, तो दोनों साइड से क्या होगा, आपके कन्वेयर बेल्ट पर इम्पैक्ट पड़ेगा। वहीं पर अगर इम्पैक्ट आइडलर्स का इस्तेमाल किया जाएगा तो इम्पैक्ट आइडलर्स क्या होंगे, उस शॉक को एब्जॉर्ब कर देंगे और जिससे कि आपकी बेल्ट की लाइफ जो है वो इंक्रीज हो जाएगी। और इसी वजह से जहां पर मटेरियल रिसीव हो रहा है आपके कन्वेयर बेल्ट पे, उस पोजीशन पर इम्पैक्ट आइडलर्स का इस्तेमाल किया जाता है। What is the full form of H T, M S and S S in bolts. तो दोस्तों जैसा कि आपने देखा होगा, बोल्ट्स को हम कहते हैं कि एच टी बोल्ट है, ये एम एस बोल्ट है, ये एस एस बोल्ट है। तो आखिर इसका फुल फॉर्म क्या होता है, इसका मतलब क्या होता है? तो देखिए, एच टी का मतलब होता है हाई टेंसाइल बोल्ट, वहीं एम एस का मतलब होता है माइल्ड स्टील बोल्ट और एस एस का मतलब होता है stainless steel bolt. Next question है आपका, what is the difference between H T bolt and M S bolt. यानी कि एच टी बोल्ट और एम एस बोल्ट में क्या डिफरेंस है ये आपको बताना है। तो देखिए, एच टी बोल्ट का मतलब जैसे कि हम जानते हैं हाई टेंसाइल बोल्ट, ये जो बोल्ट होता है इसका स्ट्रेंथ ज़्यादा होता है। हाई टेंसाइल बोल्ट इसीलिए कहा जाता है क्योंकि इसका टेंसाइल स्ट्रेंथ ज़्यादा होता है एम एस बोल्ट यानी कि माइल्ड स्टील बोल्ट के कंपैरिजन में। तो देखिए, एच टी बोल्ट्स को ऐसे इक्विपमेंट्स में, ऐसे एप्लीकेशंस में यूज़ किया जाता है जहां पर हाई टेंसाइल स्ट्रेंथ की ज़रूरत पड़ती हो, जबकि एम एस बोल्ट्स को जनरल पर्पस एप्लीकेशंस के लिए जहां पर लो टेंसाइल स्ट्रेंथ की रिक्वायरमेंट होती है वहां पर यूज़ किया जाता है।
H T bolt versus M S bolt के ऊपर एक डिटेल वीडियो भी मैंने बनाई है जिसमें और भी ज़्यादा डिफरेंसेस हैं, काफ़ी अच्छे से उसमें एक्सप्लेन किया गया है। अगर वो वीडियो आप देखना चाहते हैं तो ऊपर आई बटन पर क्लिक करके आप उस वीडियो को भी देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, what do you mean by G I pipes, यानी कि जी आई पाइप से आप क्या समझते हैं। तो देखिए, जी आई पाइप्स का फुल फॉर्म होता है गैल्वनाइज्ड आयरन पाइप्स। ये जो पाइप होती हैं इन्हें ज़्यादातर यूज़ किया जाता है वाटर सप्लाई करने के लिए। और देखिए, जी आई यानी कि गैल्वनाइजेशन एक ऐसा प्रोसेस होता है जिसमें आयरन के ऊपर में जिंक की एक लेयर की कोटिंग कर दी जाती है, जिससे कि क्या होता है, एटमॉस्फेयर के ऑक्सीजन से आपका आयरन जो है वो रिएक्ट नहीं कर पाता है। तो यहाँ पर जो पाइप है वो आपका ऑक्सीडाइज नहीं होगा। ऑक्सीडाइज होने का मतलब यह है कि रस्ट लग जाना, उसमें जंग लग जाना। और यही वजह है कि आपकी जीआई पाइप्स जो है जिनका इस्तेमाल किया जाता है वाटर लाइंस के लिए, क्योंकि वाटर में कंटिन्यू कॉन्टैक्ट में रहने की वजह से और भी ज़्यादा रस्टिंग के चांसेस बढ़ जाती हैं। तो फ्रेंड्स, आपको इसी क्वेश्चन को घुमा करके भी पूछा जा सकता है कि वाटर लाइंस के लिए कौन से पाइप का इस्तेमाल किया जाता है, या फिर आपसे ये पूछा जा सकता है कि वाटर लाइंस के लिए जीआई पाइप का ही क्यों इस्तेमाल किया जाता है, नॉर्मल एमएस पाइप्स का इस्तेमाल क्यों नहीं किया जाता। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, what do you mean by NPS, NB and DN in pipe, यानी कि पाइप से रिलेटेड इन टर्म्स जिसे कि शॉर्ट फॉर्म में कहा जाता है, इसका क्या मतलब होता है, इसका फुल फॉर्म आपको बताना है। एनपीएस का फुल फॉर्म होता है nominal pipe size, NB का फुल फॉर्म होता है नॉमिनल बोर, वहीं डीएन का फुल फॉर्म होता है डायमीटर नॉमिनल। तो अगर आप जानना चाहते हैं इन तीनों के बारे में डिटेल में कि इन तीनों में क्या डिफरेंसेस हैं, किसे एनपीएस कहा जाता है, किसे एनबी और किसे डीएन, तो आप आई बटन पर क्लिक करके उस वीडियो को देख सकते हैं। इसमें मैंने बहुत ही अच्छे तरीके से और बिल्कुल सिंप्लीफाई कर दिया है, क्लेरिफाई कर दिया है, आपको जो भी डाउट्स हैं वो क्लियर हो जाएंगे इसके रिगार्डिंग, तो वो वीडियो भी ज़रूर आप देख लें। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, what do you mean by pipe schedule and what is the difference between pipe schedule 40 and pipe schedule 80। यानी कि आपको ये बताना है कि पाइप शेड्यूल का मतलब क्या होता है और पाइप शेड्यूल 80 और पाइप शेड्यूल 40 यानी कि 40 शेड्यूल की पाइप है और 80 शेड्यूल का पाइप है, तो दोनों में क्या अंतर होगा ये आपको बताना है, क्या डिफरेंसेस होगा दोनों में। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि पाइप शेड्यूल क्या होता है। पाइप शेड्यूल डिनोट करता है वॉल के थिकनेस को, यानी कि पाइप का शेड्यूल जो है उसे अलग-अलग शेड्यूल नंबर में डिवाइड कर दिया गया है, जैसे कि 20, 40, 80। अब देखिए जैसे जैसे ये नंबर बढ़ते जाएगा, शेड्यूल 80 अगर हम बोलते हैं तो वो बहुत ज़्यादा थिकनेस होगा, उसके पाइप का वॉल का थिकनेस ज़्यादा होगा, है ना, यानी कि वो ज़्यादा स्ट्रॉन्ग भी होगा। वहीं अगर हम पाइप शेड्यूल 40 की बात करते हैं तो इसका वॉल थिकनेस जो है वो उससे कम होगा और इसका स्ट्रेंथ भी उससे कम होगा, क्योंकि ये इसका वॉल थिकनेस कम है, है ना, यानी कि ये पाइप जो है वो पतले होंगे, जबकि 80 वाला जो आपका पाइप होगा वो ज़्यादा थिक होगा 40 के कंपैरिजन में। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, which tool is used to measure pitch of threads, यानी कि थ्रेड्स के जो पिच हैं उसे कौन से टूल से मेजर किया जाता है, ये आपको बताना है। तो देखिए, अगर आप एक फिटर हैं तो टूल्स के बारे में बहुत अच्छे से प्रिपरेशन कर दें जब भी इंटरव्यू के लिए जाएं तो। तो इसके लिए यूज़ किया जाता है स्क्रू पिच गेज का। पिच गेज जिसे कि स्क्रू गेज भी कहा जाता है और थ्रेड गेज भी कहा जाता है, इसी का इस्तेमाल किया जाता है। वो कुछ इस तरह से दिखता है, इसमें अलग-अलग नंबर ऑफ ब्लेड्स होते हैं और इस ब्लेड्स में पिच इस ब्लेड के थ्रू ही मेज़र किया जाता है थ्रेड के ऊपर रखकर। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, what do you mean by chevron conveyor belt, यानी कि चेवरॉन कन्वेयर बेल्ट से आप क्या समझते हैं। तो देखिए, चेवरॉन कन्वेयर बेल्ट एक स्पेशल टाइप का कन्वेयर बेल्ट होता है जिसमें कि कन्वेयर बेल्ट के जो अपर सरफेस हैं, जो टॉप का सरफेस है जिस पे मटेरियल को कन्वे किया जाता है, उसमें नंबर ऑफ रिब्स लगे हुए होते हैं, यानी कि उसमें रिब लगा हुआ होता है अलग से, अलग-अलग पैटर्न का, अलग-अलग डिजाइन का, जिससे कि फ्रिक्शन बढ़ाया जा सके और मटेरियल को ज़्यादा इंक्लिनेशन में भी कन्वे किया जा सके। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, what are the different types of manufacturing process in engineering, यानी कि आपको डिफरेंट टाइप्स के जो मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस होते हैं वो आपको बताना है। ज़रूरी नहीं है कि आप सभी को बता पाएँ, लेकिन जितना ज़्यादा बता पाएंगे उतना ही अच्छा है। तो कुछ कॉमन मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस हैं, वो है पहला casting, moulding, forming, machining, joining, coating, plating, forging etcetera. Next question है आपका, व्हाट इज कॉल्ड फोर्जिंग, यानी कि फोर्जिंग क्या होता है। तो जैसा कि हमने अभी देखा, फोर्जिंग जो होता है एक मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस होता है और इसमें शेप दिया जाता है मेटल को हैमरिंग करके या फिर प्रेस करके या फिर रोलिंग करके। आपने देखा होगा आपके स्पैनर में या फिर रिंच में, स्लाइड रिंच में लिखा रहता है ड्रॉप फोर्ज्ड, है ना, तो उसे ड्रॉप फोर्ज मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस से बनाया गया है। आपका फोर्जिंग प्रोसेस भी बहुत सारा अलग-अलग टाइप्स का होता है, जैसे ड्रॉप फोर्ज, प्रेस फोर्ज, है ना, और भी बहुत सारे होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, what is the composition of brass, यानी कि आपको ब्रास का कंपोजिशन बताना है। ब्रास यानी कि पीतल, हिंदी में ब्रास को पीतल कहा जाता है। तो पीतल कौन-कौन से धातु का मिश्र धातु है, यानी कि कौन-कौन से धातु मिलकर पीतल बनते हैं। तो देखिए, ब्रास में क्या होता है, 66% कॉपर होता है, कॉपर जिसे कि तांबा कहा जाता है, और उसके साथ ही 34% जिंक होता है, जिंक यानी कि जस्ता होता है।
What is viscosity index, यानी कि आपको ये बताना है कि विस्कोसिटी इंडेक्स क्या होता है। तो फ्रेंड्स, जैसा कि हम सभी जानते हैं, किसी भी फ्लूइड का जो विस्कोसिटी होता है वो टेम्परेचर के अकॉर्डिंगली चेंज होता है। जैसे जैसे टेम्परेचर इंक्रीज़ किया जाता है फ्लूइड का विस्कोसिटी डिक्रीज़ होता है, और जैसे जैसे टेम्परेचर को डिक्रीज़ किया जाता है फ्लूइड का विस्कोसिटी इंक्रीज़ होता है। तो विस्कोसिटी इंडेक्स में इसी चीज़ को मेज़र किया जाता है कि विस्कोसिटी फ्लूइड का चेंज हो रहा है टेम्परेचर के रेस्पेक्ट में, वो कितना चेंज हो रहा है। टाइपिकली जो आपका ऑयल और ल्यूब्रिकेंट्स है इसके विस्कोसिटी को ऐसे करके चेक किया जाता है। अगर आपके विस्कोसिटी इंडेक्स हायर है आपके फ्लूइड का, इसका मतलब वो टेम्परेचर के रेस्पेक्ट में चेंज कम होगा, ज़्यादा चेंज नहीं होगा। वहीं अगर आपके ल्यूब्रिकेंट्स का विस्कोसिटी इंडेक्स जो है वो लो है, है ना, तो इसका मतलब क्या होगा कि वो टेम्परेचर के रेस्पेक्ट में ज़्यादा चेंज होगा। तो हम, हमें क्या चाहिए हमारे ल्यूब्रिकेंट्स के लिए कि उसका विस्कोसिटी इंडेक्स हाई हो ताकि वो अच्छा से परफॉर्म कर पाए एक टेम्परेचर रेंज में। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, what is the unit of torque. Torque जिसे कि हिंदी में घूर्णन बल भी कहा जाता है, उसका यूनिट क्या होता है ये आपको बताना है। तो टॉर्क का यूनिट होता है न्यूटन मीटर। अब इसी क्वेश्चन में कोई आपसे पूछ सकता है कि टॉर्क का फॉर्मूला क्या होता है या फिर सूत्र क्या होता है। तो देखिए, टॉर्क को टाउ से डिनोट किया जाता है और इसका सूत्र होता है torque is equal to force, जो फोर्स लगाया जा रहा है, फोर्स अप्लाइड मल्टीप्लाई बाय, यहाँ पर लीवर आर्म लिखा हुआ है, ये आपका परपेंडिकुलर डिस्टेंस भी इसे आप कह सकते हैं, है ना। तो परपेंडिकुलर डिस्टेंस क्या होता है आप देख सकते हैं, ये यहाँ पर, यहाँ पर स्पैनर लगा हुआ है और ये इसका लीवरेज पॉइंट है। यहाँ से लेकर के यहाँ तक का जो डिस्टेंस है परपेंडिकुलर डिस्टेंस, उस डिस्टेंस को मीटर में आपको रख देना है और जो फोर्स लगा है उसके साथ मल्टीप्लाई कर देना है, तो आपका जो टॉर्क का वैल्यू आ जाएगा वहाँ पर, और उसका यूनिट रहेगा न्यूटन मीटर, क्योंकि फोर्स जो है वो आपको फोर्स का यूनिट न्यूटन में लेना है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो प्रैक्टिकल क्वेश्चन है और ज़्यादातर इसे फिटर और फोरमैन से पूछा जाता है। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आपके पास एक नट बोल्ट है, उसे अगर आप एक स्पैनर से टाइट कर रहे हैं, बड़े साइज का नट बोल्ट है, मान लीजिए थर्टी एम एम का डाया का आपका बोल्ट है, है ना, आप उसे टाइट कर रहे हैं स्पैनर से, तो जब स्पैनर से आप टाइट कर रहे हैं तो बहुत ज़्यादा आपको फोर्स लगाना पड़ रहा है, इसका मतलब आपको बहुत ज़्यादा ही फोर्स लगाना पड़ रहा है। लेकिन जब आप उसी स्पैनर में पाइप लगा लेते हैं और फिर उसे टाइट करते हैं तो उससे ज़्यादा भी टाइट होता है और कम फोर्स लगाना पड़ता है। तो ऐसा क्यों होता है?
इसका बहुत ही सिंपल सा आंसर है जो हमने अभी डिस्कस किया, टॉर्क। देखिए, अगर हम परपेंडिकुलर डिस्टेंस को बढ़ा देंगे तो हमें फोर्स कम लगाना पड़ेगा, क्योंकि टॉर्क वहां पर क्या होता है, torque is equal to force multiply by perpendicular distance. तो या तो हम फोर्स को बढ़ा दें या तो हम परपेंडिकुलर डिस्टेंस को बढ़ा दें, तो इससे क्या होगा, हमारा टॉर्क बढ़ जाएगा। तो यहाँ पर हमने क्या किया, स्पैनर का लेंथ छोटा था, हम वहाँ से फोर्स लगा रहे थे तो हमें ज़्यादा फोर्स लगाने की ज़रूरत पड़ रही थी क्योंकि कम टॉर्क जनरेट हो रहा था। वही अगर हम वहाँ पर पाइप लगा दिए उस स्पैनर में, तो पाइप के लगने की वजह से क्या हुआ, लेंथ बढ़ गया, परपेंडिकुलर डिस्टेंस बढ़ गया, और डिस्टेंस बढ़ने की वजह से आपका फोर्स कम हो गया और आसानी से आपसे टाइट हो गया वो, क्योंकि वहाँ पर टॉर्क ज़्यादा प्रोड्यूस हुआ कम फोर्स में। तो फ्रेंड्स, इस तरह के प्रैक्टिकल क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। देखिए, आपको पता तो ज़रूर होता है कि हम लंबे बारी का इस्तेमाल करेंगे तो हमें कम ताकत लगाना पड़ेगा, लेकिन उसके पीछे का कॉन्सेप्ट क्या है, इंजीनियरिंग क्या है उसके पीछे की, वो है टॉर्क। तो ऐसे क्वेश्चंस ज़रूर आप अच्छे से प्रिपेयर कर लें। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, what is the thread angle of metric thread. यानी कि आपको ये बताना है कि जो आपका मैट्रिक थ्रेड्स होते हैं बोल्ट्स में, उनका थ्रेड एंगल कितना होता है। तो इसका आंसर है 60 डिग्री। जितने भी मैट्रिक थ्रेड्स होते हैं वो 60 डिग्री पर होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, what is the difference between chamfer and fillet. यानी कि आपको चैम्फर और फिलेट में क्या डिफरेंस होता है ये बताना है। तो जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं डायग्राम में एक चैम्फर है और दूसरा आपका है फिलेट। तो जो चैम्फर होता है वो क्या होता है, दो जो इंटरसेक्शन सरफेस होते हैं उसके बीच में जो एज बन, बना रहता है उस एज को 45 डिग्री में ऐसे कट कर दिया जाता है, जिसे कि चैम्फर कहा जाता है। वहीं पर अगर हम बात करते हैं फिलेट की, तो फिलेट बिल्कुल चैम्फर से अलग होता है। यहाँ पर क्या होता है, दो इंटरसेक्शन सरफेस के बीच का जो एज होता है उसे राउंड शेप या फिर एक कर्व्ड शेप दे दिया जाता है, राउंडेड कॉर्नर बना दिया जाता है और जिसे कहा जाता है फिलेट। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, what is the difference between drilling and boring operation. तो देखिए फ्रेंड्स, ये बहुत ज़्यादा कंफ्यूजिंग हो जाता है अगर आपने ध्यान से इस चीज़ को पढ़ा नहीं है या फिर समझा नहीं है तो। ड्रिलिंग और बोरिंग दोनों ही प्रोसेस आपको ऐसा लगेगा कि ये दोनों तो एक ही तरह के प्रोसेस हैं, लेकिन देखिए इसमें बहुत छोटी सी डिफरेंस होती है और वो ये होता है कि जो ड्रिलिंग प्रोसेस होता है उसमें होल क्रिएट किया जाता है किसी भी वर्क पीस में, है ना। यानी कोई एक वर्क पीस है जिसमें होल नहीं है, उसमें होल क्रिएट करना है, होल बनाना है, तो वो होगा ड्रिल करके हम होल बनाएंगे उसमें। लेकिन बोरिंग क्या होता है, बने हुए होल को ही इनलार्ज करना, यानी कि उसे और बढ़ा देना उस होल को, उस प्रोसेस को कहा जाता है बोरिंग। जैसा कि आप यहाँ पर इमेज देख सकते हैं, इस डायग्राम से आपको क्लियर हो जाएगा कि ये ड्रिलिंग है और ये है बोरिंग।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपका हाइड्रोलिक सिस्टम से है और ये है what do you mean by DC valves and its function. यानी कि आपको ये बताना है कि डीसी वॉल्व क्या होता है और उसका क्या-क्या फंक्शन वो परफॉर्म करता है। तो सबसे पहली बात, अगर हम फुल फॉर्म की बात करें तो डीसी वॉल्व, डीसी का फुल फॉर्म होता है डायरेक्शनल कंट्रोल। जैसे कि नाम से ही क्लियर है, ये हाइड्रोलिक सिस्टम में फ्लूइड के फ्लो के डायरेक्शन को कंट्रोल करता है और ये तीन फंक्शंस परफॉर्म करता है। पहला, स्टॉप फ्लूइड फ्लो, यानी फ्लूइड फ्लो को रोक देता है। दूसरा, अलाउ फ्लूइड फ्लो, यानी कि ये फ्लूइड के फ्लो को अलाउ करता है, जस्ट अपोजिट हो गया पहले वाले का। और तीसरा, change direction of fluid flow, यानी कि ये डायरेक्शन को चेंज कर देता है फ्लूइड के फ्लो को। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, what is the meaning of number written in oil seal, यानी कि आपको बताना है ऑयल सील नंबर का क्या मतलब होता है, क्या मीनिंग होता है। तो देखिए, आपको एक एग्जांपल से समझाता हूँ। हमारे सामने एक ऑयल सील है, यहाँ पर इसका नंबर आप देख सकते हैं थर्टी फिफ्टी टू टेन, ये लिखा हुआ है यहाँ पर, है ना। पहले थर्टी लिखा है, फिर डैश करके फिफ्टी टू लिखा है, उसके बाद डैश करके लिखा है टेन। तो जो थर्टी है वो इसकी आईडी को बताती है, है ना, इनर डायमीटर को, जबकि फिफ्टी टू बता रहा है इसका आउटसाइड डायमीटर को, और टेन एम एम बता रहा है इसके थिकनेस को, या फिर जिसे आप हाइट भी कह सकते हैं अगर इसे इस डायरेक्शन से देखें तो, तो वो है इसका थिकनेस या फिर हाइट। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो है क्वेश्चन फॉर यू, यानी कि इस क्वेश्चन का आंसर आपको कमेंट करके जरूर बताना है। क्वेश्चन है, lathe machine beds are made of which metal, यानी कि जो लेथ मशीन का बेड होता है वो कौन से मेटल से बना होता है, ये आपको बताना है। तो फ्रेंड्स कमेंट करके जरूर बताइएगा। तो इस वीडियो में इतना ही दोस्तों, उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको काफ़ी ज़्यादा पसंद आई होगी। अगर एक परसेंट भी ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगी हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। फिर से मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा।